अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। MGT503 की लेक्चर सीरीज़ का आज पैंतीसवां लेक्चर है, जिसमें हम other needs and cognitive theories और मोटिवेशन, क्योंकि हम लीडिंग पढ़ रहे थे और लीडिंग में हमने जो है वो हायरार्की ऑफ नीड्स की थ्योरी पढ़ी अब्राहम मैस्लो की। तो आज कुछ और थ्योरीज जो इसी रिलेटेड हैं कि वो लीडिंग और मोटिवेशन में जो अपना किरदार अदा करती हैं, कुछ लोगों ने कुछ जो थ्योरीज दी थी, हम उनको देखेंगे। सबसे पहले है मैकग्रेगर की थ्योरी है। ये डगलस मैकग्रेगर ने थ्योरी दी थी, थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई, और इसको हम मिड टर्म से पहले एक्सप्लेनेशन से पढ़ चुके हैं कि इसमें दो मैनेजर्स के बिहेवियर्स को बयान किया गया है कि एक मैनेजर है वो ये अज्यूम करता है कि उसके एम्प्लॉय जो हैं वो वर्क को डिसलाइक करते हैं, बहुत लेज़ी हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी को अवॉइड करते हैं, ठीक है। तो उसको क्या करना पड़ेगा, उनकी निगरानी करनी पड़ेगी, फोर्सफुल तरीके से जो है वो उनसे काम करवाना पड़ेगा। ये मैनेजर एक्स की थ्योरी है। एक थ्योरी वाई है जिसमें मैनेजर ये अज्यूम करता है कि उसके एम्प्लॉयज़ बहुत क्रिएटिव हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी को सीक करते हैं, ठीक है, उनमें सेल्फ डायरेक्शन है, मुझे उनको हर वक्त उनके सर पे खड़े रहने की, ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि जो थ्योरी एक्स है उसमें ये अज्यूम किया जा रहा है कि जो लो लेवल की नीड्स हैं अब्राहम मैस्लो की, लोअर लेवल की नीड्स हैं यानी कि फिजियोलॉजिकल नीड्स, ठीक है, वो डोमिनेटेड हैं इंडिविजुअल्स पे, यानी वो सिर्फ अपनी वो ज़रूरियात पूरी करना चाहते हैं, ठीक है, उनको वर्क पसंद नहीं है, वो क्रिएटिव नहीं है। वो जो ऊपर लेवल की दो नीड्स थी कि ख़ुद को मनवाना और अपने गोल्स बनाना और मेरी को रिस्पेक्ट करे, वो सारी चीज़ें इसमें नहीं आती। यानी कि थ्योरी एक्स में ये अज्यूम किया जा रहा है कि सबको अपनी लो ऑर्डर नीड्स की पड़ी हुई है, डोमिनेटेड है वो इंडिविजुअल्स पे। और थ्योरी वाई में ये अज्यूम किया जा रहा है कि जो हाई ऑर्डर नीड्स हैं वो डोमिनेटेड है, यानी उनको अपनी जो है वो, क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी सीक करते हैं, क्रिएटिव हैं, इनोवेटिव हैं, ठीक है, तो उनको जो है वो ये नहीं है कि कोई नहीं कंट्रोल करते, उसमें उनका यही है कि वो क्या करना चाहते हैं, अपने गोल तक पहुँचना चाहते हैं, चाहते हैं कि लोग हमारी रिस्पेक्ट करें, यानी उनमें जो हायर लेवल की ऑर्डर की नीड्स थी वो डोमिनेटेड है। तो उसके बाद है motivation hygiene theory. Motivation hygiene theory को पेश किया फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग ने। इसकी सजेशन ये थी कि जो इंट्रिंसिक फैक्टर्स होते हैं are related to job satisfaction and motivation. Intrinsic factors हमने कौन से देखे थे कि रिस्पेक्ट करना किसी की और उसको मतलब इंटरनल तरीके से उसको खुश करने की कोशिश करना, जो इंटरनल जितनी चीज़ें आपको खुश करती हैं, मोटिवेशन हो गई, रिस्पेक्ट हो गई, जो भी इंटरनल चीज़ें अच्छे तरीके से बात कर लेना। वो कहते हैं कि ये जॉब सेटिस्फेक्शन और आपको मोटिवेट करती हैं। तो कहते हैं एक्सट्रिंसिक फैक्टर जो होते हैं are associated with job dissatisfaction, ठीक है। वो कहते हैं कि डिससेटिस्फेक्शन से इनका ताल्लुक होता है जो बैरूनी फैक्टर्स होते हैं, यानी पे हो गई आपकी या फिर आपको जो वेजेस दी जा रही हैं उनमें अगर आगे पीछे हो जाए तो वो डिससेटिस्फेक्शन का बायस बनते हैं, और इंट्रिंसिक फैक्टर्स जो हैं वो जॉब की सेटिस्फेक्शन और मोटिवेशन का बायस बनते हैं। लेकिन हर्ज़बर्ग यहाँ पे कहना ये चाहते हैं कि ओपोज जो सेटिस्फेक्शन की ओपोजिट है वो डिससेटिस्फेक्शन नहीं है, यानी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको जो है वो हालांकि वेजेस अच्छी नहीं मिल रही होती, उस चीज़ से वो डिससेटिस्फाइड होते भी हैं, ठीक है, उनकी तनख्वाह अच्छी नहीं है, सब कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन मैनेजर उन्हें रिस्पेक्ट दे रहा है, उनके साथ अच्छा वक्त गुजर रहा है, तो इस वजह से वो अपनी जॉब से फिर भी सेटिस्फाइड होते हैं। यानी वो ये कह रहे हैं कि जो जॉब सेटिस्फेक्शन और मोटिवेशन है इसका ताल्लुक जो है वो इंट्रिंसिक फैक्टर्स से है, ठीक है, और जो डिससेटिस्फेक्शन है इसका ताल्लुक जो है वो एक्सटर्नल फैक्टर्स से है। तो दोनों को हम मैच नहीं कर सकते, दोनों को एक साथ नहीं देख सकते, दोनों की वजूहात अलग अलग होती हैं। इन्होंने ये कहने की कोशिश की है। इन्होंने टू फैक्टर थ्योरी पेश की अपनी। इसमें एक है कि हाइजीन फैक्टर्स। हाइजीन फैक्टर्स में जो वो चीज़ें जो आपकी डिससेटिस्फेक्शन को एलिमिनेट करेंगी। अब वही बात कि सुपरवाइज़ किया जाए, कंपनी की पॉलिसीज़ हैं, सैलरी अच्छी हो, वर्क कंडीशंस अच्छी हो, सिक्योरिटी हो, सो फॉर्थ, ये सारी चीज़ें जो है जो एसोसिएट करती हैं जॉब के कॉन्टेक्स्ट से, ठीक है, जो सराउंडिंग्स जॉब के आसपास की जो चीज़ें हैं, ठीक है, ये अच्छी होंगी तो आप जो है वो डिससेटिस्फेक्शन आपकी ख़त्म हो जाएगी। फिर हाइजीन फैक्टर्स जो है ये नेसेसरी हैं कि ये वर्कर्स जो है वो उनको डिससेटिस्फेक्शन से दूर रखते हैं, ठीक है। इनमें से अब कौन से फैक्टर्स हैं यहाँ पे, पे उनकी हो, वर्क कंडीशन अच्छी हो, सुपरवाइज़र अच्छा हो, ठीक है, कंपनी की पॉलिसीज़ अच्छी हो, बेनिफिट्स हो, तो ये सारी चीज़ें अगर होंगी तो उसकी डिससेटिस्फेक्शन जो है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। इससे उसकी डिससेटिस्फेक्शन ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो सेटिस्फाइड भी हो, ठीक है। उसकी अंदरूनी सेटिस्फेक्शन के लिए क्या है, मोटिवेटर्स का होना ज़रूरी है। Motivators are the factors that increase job satisfaction and enhance motivation, कि उसको मोटिवेट करना और उसको सेटिस्फाइड करना ये मोटिवेशन से होगा। मोटिवेटर्स ये कर सकते हैं। जो ऊपर सारे फैक्टर्स हैं ना कि पे अच्छी हो, माहौल अच्छा हो, सुपरविजन हो, बेनिफिट्स हो, वो तो सिर्फ उसकी डिससेटिस्फेक्शन को ख़त्म कर सकता है, ठीक है। तो इन्होंने ये कहने की कोशिश की है। तो इनमें अब वो कहते हैं कि अगर ये फैक्टर्स जो हैं इनमें अचीवमेंट, रिकॉग्निशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी वगैरह सो फोर्थ, ये सारी चीज़ें जो हैं एक इंसान को मोटिवेट करती हैं, और इसमें उसको अगर वो अचीवमेंट होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, वर्क इटसेल्फ वो खुद वर्क करता होगा, उसकी अपनी एक पहचान होगी, ग्रोथ, अचीवमेंट, ये सारे जो है फैक्टर्स हैं जो मोटिवेट करते हैं, ठीक है। अगर ये फैक्टर्स अब पाए जा रहे होंगे, आप उसको अच्छा से तरीके से मोटिवेट कर रहे हो, अचीवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हो, उस पर ट्रस्ट कर रहे हो, अच्छा माहौल दे रहे हो, तो वो मोटिवेट होगा और उसमें क्या होगी, सेटिस्फैक्शन और मोटिवेशन इंक्रीज़ होगी। तो ये इन्होंने एक थ्योरी पेश करने की कोशिश की। फिर उसके बाद है E R G theory. E R G को क्लेटन एल्डरफर एल्डरफर ने पेश किया था और इसने क्या किया कि अब्राहम मैस्लो की जो फाइव नीड्स की थ्योरी थी उसको श्रिंक करके तीन तीन चीज़ों में, यानी इसने तीन जो है वो लेवल्स बना दिए, वो पांच थे यहाँ पे तीन बना दिए, और उन्होंने ई आर जी बोला, यानी ई एग्जिस्टेंस, are से रिलेटेडनेस और जी से ग्रोथ। इन्होंने ये थ्योरी पेश की। अब एग्जिस्टेंस में कौन सी चीज़ें आ गई कि वेरियस फॉर्म ऑफ मटीरियल और फिजियोलॉजिकल नीड्स, यानी खाना पीना, उसके अलावा कि उसकी पे अच्छी हो, ठीक है, फ्रिंज बेनिफिट्स उसको मिल रहे हैं, साइकोलॉजी जो फिजियोलॉजिकल वर्क कंडीशन है, ये सारा कुछ अच्छा। एग्जिस्टेंस नीड यानी एक इंसान को जितने भी एक काम के जगह मौजूद रहने के लिए जितनी भी ज़रूरियात होती हैं, खाने पीने के अलावा उसका माहौल, उसकी पे, सब कुछ इसमें आ जाता है। उसके बाद है रिलेटेडनेस नीड, वही कि उसका रिलेशनशिप दूसरों के साथ अच्छा हो, उसको अहमियत दी जाए, फैमिली के साथ हो, चाहे फ्रेंडशिप ग्रुप में हो, चाहे फिर प्रोफेशनल ग्रुप में हो। और तीसरी चीज़ है ग्रोथ नीड। ग्रोथ नीड यानी कि वो क्रिएटिविटी और इनोवेशन पे कि उसकी डिज़ायर होती है कि मुझे इम्पैक्ट डालना है सराउंडिंग्स पे।
तो ये इन्होंने ये थ्योरी पेश करने की कोशिश की। फिर उसके बाद ई आर जी थ्योरी जो है वो डिफर इन कंक्रीटनेस, कंक्रीटनेस में ये डिफरेंट है। The degree to which their presence और एब्सेंस कैन बी वेरीफाइड, यानी कि अब ये देखें कि क्योंकि इसमें तीन इन्होंने बहुत ज़्यादा जो है वो क्लोज़ करके बना दिए हैं, तो अब समझ में नहीं आ रहा होता कि बहुत ज़्यादा मुख्तसर है, ये बहुत ज़्यादा मुख्तसर है समझने कि किसी चीज़ की एब्सेंस या किसी चीज़ की प्रेजेंस जो है वो है या नहीं है, कौन सी चीज़ समझ नहीं आ रही है यहाँ पे। तो सेटिस्फेक्शन प्रोग्रेस प्रिंसिपल जो है, प्रोग्रेशन प्रिंसिपल इसमें देखा जाएगा कि यानी कि satisfaction of one level of needs encourage concern with the next level, यानी कि वो कहता है कि एक जो एक लेवल जो एक स्टेट हमने देखी है, यानी कि अगर हम देख लें यहाँ पे एग्जिस्टेंस नीड, यानी एग्जिस्टेंस नीड अगर पूरी हो रही है तो फिर जो है वो नेक्स्ट लेवल के बारे में सोचेगा, ठीक है। उसके बाद वो कहते हैं कि ये इतनी एक, एक लेवल में इतनी ज़्यादा उसकी ज़रूरियात छुपी हुई हैं कि अगर वो एक लेवल भी पूरा नहीं हो रहा तो फ्रस्ट्रेशन और एग्रेशन का प्रिंसिपल आ जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद है acquired need theory. Acquired need theory को मैकलीलैंड लैंड ने एक्वायर्ड नीड थ्योरी को पेश किया था। इनका आर्ग्यू ये था कि जो थ्योरी, जो हमारी नीड्स होती हैं इनकी एग्जिस्टेंस ये लर्न यानी जो आती हैं हमारे अंदर, ये हमारे लाइफ के एक्सपीरियंस से आती हैं। यानी जो इंसान जैसा लाइफ स्टाइल गुजारता है, जैसा उसका एक्सपीरियंस गुजरा होता है, जैसा उसने लाइफ गुजारी तो इस लिहाज से उसकी नीड्स होती हैं, ठीक है। अब एक इंसान है जो मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखता है, ठीक है, तो उसने जैसा देखा है, जैसा वो अब तक एक्सपीरियंस करता आया है, तो उसकी वो इस तरह की नीड्स नहीं होती, ज़रूरियात में वो चीज़ें शामिल नहीं होती जितना एक अगर आप हाई क्लास की फैमिली में देखें तो वहाँ पर उनकी अलग नीड्स होती हैं। तो वो एक इंसान, हर इंसान की नीड्स जो हैं वो उसके एक्सपीरियंस से आती हैं, ठीक है। जैसा उसने एक्सपीरियंस अपने लाइफ में गुजारा होता है वैसी उसकी ख्वाहिशात, वैसी उसकी नीड्स होती हैं। तो कहते हैं कि थीमेटिक अप्रिसिएशन टेस्ट जो है ये मेजर करता है इंसान के इंसान की नीड फॉर अचीवमेंट, एफिलिएशन और पावर को। तो कहते हैं कि नीड ऑफ अचीवमेंट क्या है कि डिज़ायर इंसान की कि वो अकॉम्प्लिश करेगा, चैलेंजिंग टास्क बेशक उसको दिए जाएँ लेकिन उसे पता है क्योंकि नीड ऑफ अचीवमेंट है ना उसकी कि वो कुछ ना कुछ अचीव करना चाहता है, तो फिर वो एक स्टैंडर्ड टास्क होगा कि वो अपने काम में स्टैंडर्ड एक्सीलेंस टास्क को भी अचीव कर लेगा जितना भी वो चैलेंजिंग होगा। फिर उसके बाद नीड फॉर एफिलिएशन, ये एक डिज़ायर है, ये भी एक ख्वाहिश है कि वो एक वार्म जो है रिलेशनशिप हो उसका, फ्रेंडली रिलेशनशिप हो दूसरों के साथ। फिर नीड फॉर पावर है, नीड फॉर पावर कि वो इन्फ्लुएंस कर सके दूसरों को, कंट्रोल कर सके एक माहौल को, एक एरिया को कंट्रोल हो उसके हाथ में, नीड ऑफ पावर है। अब नीड ऑफ पावर में दो किस्म की पावर होती है, एक होती है पर्सनल पावर यानी कि एबिलिटी की पावर, कि आप किसी दूसरे इंडिविजुअल को डोमिनेट करोगे अपनी demonstrating their ability to wield power, यानी आपके अंदर की जो पावर है, आपके पास स्किल की पावर हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, आप अपनी पावर से, किसी के पास अच्छे बोलने की पावर होती है, कोई भी ऐसी पावर जिसे आपको डोमिनेट कर। दूसरी होती है इंस्टीट्यूशनल पावर, यानी कि वो पावर जो आपको किसी पोजीशन की वजह से मिली होती है, जिसमें आप फोकस करते हो इंडिविजुअल्स पे कि मतलब किस तरह से हमने इनकी प्रॉब्लम सोल्व करने हैं और उस ऑर्गेनाइजेशन को उसके गोल्स को ज़्यादा अचीव करना है। तो ये इंस्टीट्यूशनल पावर है, उसकी अपनी ज़ाती पावर तो नहीं है। इंस्टीट्यूशन ने उसे पावर दी, मैनेजर बनाया तो मैनेजर के लेवल पे वो जितने फैसले कर रहा है तो वो उसको इंस्टीट्यूशन ने पावर दी हुई है। अगर वो किसी से सवाल जवाब कर रहा है कि आपने ऐसा काम किया या नहीं किया, तो ये इंस्टीट्यूशनल पावर है।
तो कहते हैं कि नीड प्रोफाइल को जो है हम सक्सेसफुल मैनेजर के लिए देखते हैं कि कौन से माहौल में कौन सी जो है ज़्यादा, कहते हैं कि एक moderate to high need for institutional power, कि वो जो हाई नीड होती है ये एक इंस्टीट्यूशनल पावर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर हाई नीड किसी न किसी की होगी, यानी कोई ना कोई ऐसा ज़रूर होना चाहिए, हाई नीड का कंसेप्ट होना चाहिए, क्योंकि वो इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा पावर देता है, ठीक है। अगर किसी इंसान में ये अब हो ही नहीं कि उसने जो है वो सेक्स सेल्फ एक्चुअलाइजेशन हो ही नहीं कि यार मैंने उस लेवल तक पहुँचना है, खुद को मनवाना है, कुछ करके दिखाना है, तो एक इंस्टीट्यूशन अच्छे से नहीं चल सकता। फिर वो कहते हैं नीड फॉर अचीवमेंट जो है ये फैसिलिटेट करती है कि इंडिविजुअल्स कंट्रीब्यूशन, उनकी कंट्रीब्यूशन को कि वो एक डिज़ायर होती है उनकी कि ऑर्गेनाइजेशन को मेंटेन रखना, एक कम्पिटिटिव एज मिलता है कि वो हाई लेवल पे जब जाते हैं, ठीक है। अब उनके अंदर अगर होगी ये डिज़ायर होगी अचीवमेंट की तो ऑर्गेनाइजेशन भी आगे बढ़ेगी, लेकिन अपने लेवल पे वो भी हाई लेवल पे जैसे जैसे जा रहे होंगे कंपटीशन भी होगा फिर लोगों में, एक कहेगा मैंने आगे जाना, दूसरा कहेगा मैंने आगे जाना, तो ये चीज़ ऑर्गेनाइजेशन के कंपटीशन को भी मेंटेन करती है, ठीक है, और लोगों की अपनी डिज़ायर भी पूरी होती रहती है। फिर वो कहते हैं कि किसी हद तक जो है वो नीड ऑफ एफिलिएशन जो है ये भी प्रोवाइड करती है, सेंसिटिविटी प्रोवाइड करती है दूसरों को इन्फ्लुएंस करने के चक्कर में, ठीक है। अब एफिलिएशन में वही होता है कि आप मेरे साथ अच्छे बात करो, इस चक्कर में सबकी कोशिश होती है कि हम अच्छे से बात करें, यार मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त हों, मुझे एक, एक फ्रेंडली माहौल मिले, तो ये भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर वो कहते हैं नीड फॉर अचीवमेंट जो है वो एक्चुअली कभी कभी बहुत से लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है नीड ऑफ पावर से, यानी कुछ लोग कहते हैं कि पावर मिले ना मिले, किसी को इन्फ्लुएंस हम करें ना करें, लेकिन कुछ अचीव ज़रूर करें, ठीक है। तो डिपेंड करता है ज़्यादा से जो वहाँ पे जहाँ पे डिसेंट्रलाइज्ड कंपनीज होती हैं, जहाँ पे फैसले मुख्तलिफ लोग ले रहे होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे ज़्यादा ये चीज़ होती है कि लोग जो है नीड ऑफ पावर, क्योंकि पावर तो उनके पास ऑलरेडी होती है, लेकिन वो कहते हैं अचीवमेंट उनके लिए ज़्यादा फोकस होती है कि यार अभी मैं जो है वो मतलब मिडिल लेवल का मैनेजर हूँ, मुझे टॉप लेवल पे जाना ही जाना है, ठीक है, पावर तो मिलती रहेगी, पावर भी वो इतना फोकस नहीं करते। तो वो कहते हैं कि पॉसिबल है कि हम जो नीड ऑफ अचीवमेंट है इसको ज़्यादा फॉस्टर कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं लोगों में, या इंस्टीट्यूशनल पावर की जो इंसान के ट्रेनिंग के ज़रिए, यानी अगर हम अपने वर्कर्स की ट्रेनिंग ऐसी करें कि उनके अंदर ये जज्बा जगाएं कि आपको कुछ अचीव करना है, अपने इंस्टीट्यूशनल पावर को बढ़ाना है, तो ये मुमकिन है कि उनके अंदर जो नीड ऑफ अचीवमेंट है वो बढ़ जाए ट्रेनिंग के ज़रिए। फिर वो कहते हैं कि अहमियत मैनेजर्स के लिए इसकी क्या अहमियत है, मैनेजर्स को नीड थ्योरी नीड्स जो है, ये थ्योरीज हमने इतनी नीड्स पढ़ ली हैं, ये क्यों ज़रूरी है मैनेजर्स को पता होना। वो कहते हैं कि need theories are compatible in pointing out the importance of higher level needs as a source of motivation, यानी अगर उन्हें ये थ्योरीज पता होंगी तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये जाना कि जो हायर लेवल नीड्स हैं ये सोर्स ऑफ मोटिवेशन है, ठीक है। अगर आप किसी को मोटिवेट करना चाहते हो तो उसके अंदर ये नीड्स जगाने की कोशिश करो, उसे मोटिवेट करो कि यार तुम्हें कुछ करके दिखाना है, तो ये चीज़ें जो हायर लेवल की नीड्स हैं, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन या सेल्फ इस्टीम पैदा करना किसी के अंदर, ये मोटिवेशन के सोर्स हैं, ठीक है। तो अब लीडिंग में मोटिवेशन तो करनी ही होती है, तो इसलिए ये नीड थ्योरीज जो हैं ये एक मैनेजर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। फिर उसके बाद रिसर्च से ये भी पता चला है कि हर इंडिविजुअल जो है वो मुख्तलिफ़ तरीके से अपनी नीड्स का स्ट्रक्चर बनाता है। हर इंसान मुख्तलिफ़ तरीके से बनाता है, उसका अपना मिजाज होता है, हर इंसान की अलग ज़रूरियात होते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि स्ट्रक्चर बेसिकली इंडिविजुअल्स का सेम ही होता है। हर इंसान चाहता होता है, बनाता वो अलग है, प्रायोरिटी आगे पीछे हो सकती है, लेकिन हर इंसान ऐसा चाहता होता है कि उसकी, उससे अच्छे बात करने वाला हो, उसकी इज़्ज़त हो, वो ज़िंदगी में किसी मकाम तक पहुँचे। तो होती सब की हैं, लेकिन हर कोई स्ट्रक्चर अपने लिहाज से बनाता है। फिर वो कहते हैं कि ई आर जी थ्योरी में जो फ्रस्ट्रेशन या रिग्रेशन का जो एस्पेक्ट था कि अगर पूरी ना हो रही है तो फ्रस्ट्रेशन और रिग्रेशन भी होती है, तो इससे कोई जो है इसके सीरियस इम्पैक्ट भी हो सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन पे। तो इसलिए एक जो मैनेजर है उसको पता होना चाहिए कि ई आर जी थ्योरी अगर उसने पढ़ी हुई होगी तो उसे पता होगा कि ये लेवल अगर आ गया कि किसी की छोटी छोटी ज़रूरियात भी पूरी नहीं हो रही तो ये फ्रस्ट्रेशन और एग्रेशन हो सकती है। तो अगर उसने थ्योरी पढ़ी हुई होगी तो वो फिर क्या करेगा, हालात को अच्छे से जो है वो हैंडल कर लेगा। फिर उसके बाद कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव से हम देखते हैं कि जो नॉलेज के पर्सपेक्टिव से इक्विटी थ्योरी, इक्विटी थ्योरी है ये डेवलप की जो है वो जे स्टेसी एडम्स ने। उसका ये कहना है कि जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो जॉब सिचुएशन को परसीव करते हैं, वो मुकाबला करते हैं कि जो हम दे हमें मिल रहा है अपनी जॉब से, ठीक है, क्या वो उसके बराबर है जो हम जॉब को दे रहे हैं, यानी जो हम इनपुट्स दे रहे हैं, क्या आउटकम्स हमें उसके हिसाब से आ रही हैं या नहीं आ रही। वो ये करने के साथ साथ अपनी आउटकम्स दूसरी आउट लोगों के आउटकम्स के साथ भी जो है वो उनको कंपेयर करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आठ घंटे काम कर रहा हूँ, ठीक है, और मुझे मंथ की सैलरी मिल रही है तीस हज़ार, ठीक है, तो मैं ये पहले तो ये सबसे पहले कंपेयर करूँगा कि यार क्या ये सही है कि मैं आठ घंटे काम कर रहा हूँ तीस हज़ार उसकी सैलरी है या नहीं, यानी कि पहले तो मैं ये करने की कोशिश करूँगा। अगर मैं यहाँ से सेटिस्फाइड हूँ ना यार ठीक है तीस हज़ार अच्छी है, फिर मैं ये करने की कोशिश करूँगी एज अ वर्कर कि ठीक है अच्छा मुझे तो आठ घंटे की तीस हज़ार मिल रही है, दूसरे बंदे को कितनी मिल रही है, यानी एक नेचर में है चीज़। वो कहते हैं कि एक इंसान के नेचर में ये चीज़ कि वो अपनी इनपुट्स और आउटकम्स को अपने लिहाज से भी जो है वो कंपेयर करता है और फिर वो दूसरों के साथ भी कंपेयर करने की कोशिश करता है। तो अगर इनइक्विटी हो तो फिर वो परेशान हो जाता है, इनइक्विटी हो तो परेशान हो जाता है, तो वहाँ पे इक्विटी होना ज़रूरी है। वो कहते हैं कि इक्विटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इनइक्विटी होगी तो उससे एम्प्लॉयज़ क्या कर सकते हैं। अब ये चीज़ हम देखते हैं कि distort either their own other inputs और आउटकम्स। वो कहते हैं कि वो कोशिश करने की कोशिश करेगा कि मेरी या दूसरों के इनपुट्स को, या तो अपनी इनपुट्स कम करने करने की कोशिश कर देगा कि यार क्यों दूसरे को तो थोड़ा टाइम काम करने से छः घंटे काम करने से तीस हज़ार मिल रही है तो फिर मैं क्यों करूँ आठ घंटे काम, तो वो अपने काम को या दूसरे बंदे के काम को इफेक्ट करने की कोशिश करेगा। फिर ठीक है, behave in some way to induce others to change their inputs और आउटकम, या फिर वो दूसरे बंदे के साथ कुछ ऐसा करने की कोशिश करेगा, उसे उकसाएगा, हो सकता है ठीक है कि तुम ऐसे कर लो, तुम ऐसे कर लो, ये सारे काम हो सकते हैं। फिर उसके बाद है behave in some way to change their inputs और आउटकम, उनकी चेंज करने की कोशिश करेगा उनकी इनपुट्स और आउटपुट्स को। फिर उसके बाद choose a different comparison person, कि वो हो सकता है कि वो मतलब मुख्तलिफ तरीक़ों से और बंदे को ढूंढ ले, मतलब हो सकता है अच्छा ठीक है ये बंदा नहीं तो किसी और बंदे को कंपैरिजन कर ले अपने साथ, या फिर बहुत इंटेंसिव हालात भी आ सकती है कि क्विट देयर जॉब, कि लोग इनइक्विटी ज़्यादा हो तो फिर अपनी जॉब को क्विट कर देते हैं, छोड़ भी देते हैं। तो ये सारी थ्योरीज जो हैं और इनका नॉलेज होना एक मैनेजर को लीडिंग के रोल में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी का कोई कन्फ्यूजन हो, कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।